Welcome to Tadka with BHAWANA. तो आज मैं बनाने वाली हूँ रक्षाबंधन स्पेशल डिश, क्योंकि रक्षाबंधन आने वाला है और बहुत ही सारे घरों में स्वीट्स और डिशेस बनना स्टार्ट हो गई होंगी। तो चलिए मैं आज आपके लिए एक रेसिपी जो रक्षाबंधन के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, जो आपकी रक्षाबंधन में चांद चांद लगा देंगे। आज हम बनाने वाले हैं dahi gujiya, जो बहुत बहुत कॉस्टली मिलती है और घर पर बहुत कम लोग बना पाते हैं, क्योंकि ये थोड़ी मुश्किल होती है गुजिया बनाना। तो इसी के साथ मैं ऐसे ट्रिक लेकर आई हूँ, हलवाई ट्रिक, जो आपकी हेल्प करेगी dahi gujiya बनाने में। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको उड़द दाल लेनी है, जितनी भी dahi gujiya बनानी है उस हिसाब से आपको दाल लेनी नहीं है। उसके बाद आपको रात भर इसे भिगो कर रखना है, सुबह पीस लेना है, थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ कर कर, ज़्यादा पानी नहीं, और एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर रेडी कर लेना है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें हल्का सा नमक और इसे बहुत ज़्यादा फेंटना है। अगर आप फेंटेंगे नहीं तो आपकी गुजिया का पेस्ट, जो आप गुजिया जब बनाएंगे तो वो चिपक जाएगी, तो इसलिए आपको बहुत ज़्यादा फेंटना है जिससे हमारी गुजिया है वो आसान तरीके से बन जाए। तो अब हम एक पॉलीथीन लेंगे, उसमें हम पेस्ट रखेंगे और ज़्यादा पेस्ट नहीं रखना, बस थोड़ा सा पेस्ट रखेंगे, उस पर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। बहुत लोगों के कंफ्यूजन होती है, कमेंट्स आते हैं कि ड्राई फ्रूट्स कैसे डालते हैं गुजियों के अंदर, तो आप लोग देख सकते हैं इसी तरीके से हलवाई लोग डालते हैं और ये आपको हलवाई लोग तो कभी नहीं बताएंगे, तो इसलिए मैं बता रही हूँ, तो ज़रूर देखिएगा। इसके ऊपर हम डालेंगे जीरा, थोड़ा सा लगा दिया है मैंने जीरा, और इसे गर्म तेल में हम इसमें डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी परफेक्टली हमारी गुजिया, dahi gujiya बनकर तैयार हुई है। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि जैसे मेरी गुजिया बिल्कुल फोल्ड हो रही है बिना छुपके, पेस्ट बिल्कुल स्मूथ है, तो आपको भी इसी तरीके से स्मूथ रखना है। आप अगर अच्छे से फेंटेंगे नहीं, उसमें एयर नहीं भरेगी, तो आपकी गुजिया भी ऐसी चिपक जाएगी और फटेगी। तो इसलिए आप लोगों को जितना फेंट सको उतना फेंटना है आपको पेस्ट को, क्योंकि ये दही भरे नहीं बन रहे, गुजिया बन रही हैं, तो इसलिए आपको फेंटना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारा स्मूथ हो जाए, एयर भर जाए और हमारी पॉलीथीन से अच्छे से निकल जाए। तो ये देख सकते हैं कितना फूल कर, कितनी देख सकते हैं बिल्कुल हलवाई जैसी फूल कर इतनी अच्छे से बनकर गुजिया हमारी तैयार हुई है कि आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद हम पानी में हम इसे डिप कर देंगे, जिससे हमारी जो गुजिया है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। आपको अच्छे से थोड़ा golden brown होने देना है गुजिया को, वरना अंदर से कच्ची भी रह जाती हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और गैस को आप जब आप गुजिया डालें तो आपको हाई रखनी है गैस, और उसके बाद थोड़ी लो कर लेनी है, बस golden brown हो जाए, बहुत अच्छी लगे आपको कि हाँ भाई करकरी सी हो गई हमारी गुजिया। उसके बाद आपको निकाल लेनी है और पानी में डाल देनी है। तो मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ, इस तरीके से पेस्ट रखना है आपको, ड्राई फ्रूट डालने हैं अंदर, उसके बाद पन्नी को फोल्ड करना है, गुजिया का शेप देना है और ऊपर से थोड़ा सा जीरा लगा देंगे।
तो हमारी गुजिया बिल्कुल आसान तरीके से निकल जाती है और बन भी जाती है। तो यकीन मानिए इस तरीके से बनाएंगे गुजिया तो सच्ची में बहुत यम्मी और बाहर से तो बचत ही हो जाएगी। मतलब बाहर गुजिया इतनी दही वाली बहुत महंगी होती है, तो इसलिए आप घर पर बनाना स्टार्ट कर दीजिएगा और वो भी तड़का विद BHAWANA के चैनल को देखकर। अब गुजियों को हम पानी से निकालेंगे, अच्छे से निचोड़ देंगे क्योंकि ज़्यादा देर रहा तो हमारी जो गुजिया है वो बहुत सॉफ्ट हो जाएगी। उसके बाद दो कप लगभग हमें दही लेना है और उसके बाद हमें उसे अच्छे तरीके से फेंटना है, इस तरीके से हमें फेंटना है। उसके बाद हम जीरा, काला नमक और इसमें हल्की से शुगर डालेंगे। उसके बाद सारी गुजियाओं को हम डिप कर देंगे। अब आप जब चाहे बना सकते हैं। अब मैं एक और ट्रिक बताती हूँ इसकी दूसरी प्लेट बनाने का। जब हमने गुजिया डाली नहीं थी, जब दही के अंदर नहीं डाली थी, तो आप गुजियों को इस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं, इस तरीके से भी बना सकते हैं। आप उस तरीके से भी बना सकते हैं, इस तरीके से भी। अब हम गुजियों को कट करेंगे, इसमें डालेंगे ताज़ा ताज़ा दही। तो आप इस तरीके से इंस्टेंट बना सकते हैं। और वो जो मैंने आपको पहले दिखाई दही में डिप करते हुए, उसे आप फ्रिज में रख दीजिएगा, जब चाहे बना सकते हैं। तो उसके बाद हम इसमें सॉल्ट डालेंगे और ये चटनी डालेंगे। अगर इस चीज़ की भी आपको रेसिपी देखनी है सॉल्ट और चटनी की, तो मैंने चैनल पे पहले से डाल चुकी है और बहुत लोगों ने पसंद की है, तो आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो हमारी रेडी है dahi gujiya, बहुत यम्मी बनती है, बाहर से तो बहुत ज़्यादा अच्छी। और मैंने इसमें हलवाई ट्रिक बताई है। अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम है रेसिपी से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगी। और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मेरे चैनल को ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। रक्षाबंधन पे ज़रूर बनाएं और अपने भाई को और फैमिली को खुश रखें।